अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो आज मैं लेकर आई हूँ आम की खट्टी मीठी अचार। इसको खटमीठिया भी बोलते हैं, लोंजी भी बोलते हैं और अंगूरा भी बोलते हैं। तो इस Recipe को लास्ट तक एंजॉय कीजिएगा, दो महीने तक स्टोर करके खा सकते हैं, बहुत ही मज़ा आने वाला है। तो Recipe बहुत ही आसान होगी, परफेक्ट होगी। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए, एक मैंने यहाँ पे 700 ग्राम कच्ची कैरी लिया है, कच्चे आम जो होते हैं। तो अच्छे से जो है इसको मैंने पहले वॉश कर लिया था। उसके बाद कोई सा भी आप पिलट ले सकते हैं और देखिए इसके छिलके को आपको हटा लेना है। चाहे तो आप नाइफ़ की मदद से भी आप इसके छिलके को हटा सकते हैं। तो इस तरीके से जो है ना इसके छिलके को जितने हरे हरे दिख रहे हैं सबको हटा लेना है। और उसके बाद देखिए सारे जितने भी आम हैं सबको आपको इसी तरीके से छिलका उतार लेना है। उसके बाद क्या करना है कि आम को वॉश करेंगे। तो देख सकते हैं आम सारे छिल चुके हैं। उसके बाद इसको वॉश कर लेना है। उसके बाद देखिए आम के जो साइड होते हैं ना, दोनों साइड के जो एंड पार्ट होते हैं थोड़ा थोड़ा सा इसको काट के हटा लीजिए। उसके बाद जो है ना इस तरीके से काट के हटाना है और आम की कटिंग करेंगे। तो पीसेस जो है वो आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए आम में जो है ना मैं यहाँ पे कटिंग कर रही थी तो आम में पता लगा कि इसमें गुठलियाँ भी आ चुकी है। तो ये जो बड़े साइज़ के आम होते हैं तो अब गुठलियाँ की सीज़न भी आ चुकी है, तो किसी किसी में गुठलियाँ निकलती है और किसी किसी में नहीं। तो इसमें मैंने कटिंग किया है तो इसमें गुठलियाँ हैं काफ़ी मोटी सी, लेकिन गुठलियों वाले के जो यहाँ पे जो अचार बनते हैं ना बहुत ही मज़े का लगता है और ज़्यादा अच्छा लगता है। तो इसके जो बीज है वो हटा लेंगे और आम की कटिंग करेंगे। तो देखिए इस तरीके से जो है ना इसकी मैं एक आम में आठ पीसेस कर रही हूँ। तो देखिए इस तरीके से ही आपको कटिंग करना है। एक साइड से पहले आप दो भागों में काट लीजिए, उसके बाद एक के चार भाग कर लीजिए। इसी तरीके से देखिए है ना सिंपल, बाकी के आम भी आपको इसी तरीके से कटिंग कर लेना है, है ना। बहुत सिंपल सा, आप चाहे तो एक दिन का इसको धूप भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं इसको फटाफट से बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक पैन ले लिया है और इसमें जो है मैंने सारे आम को डाल दिया है। डालने के बाद जो है इसमें दो ग्लास पानी डालेंगे, यानी कि यहाँ पे 500 सौ एम एल पानी को डाल देना है। और डालने के बाद जो है बस इसको इसी पॉइंट पे, यानी कि ये हल्का सा बस इसमें उबाल आएगा तो इसको फेंक देंगे। इस पानी को मतलब फेंकना है और इस आम को छान लेंगे। इससे क्या होगा ना कि जो आम के जो गर्माहट होती है वो निकल जाएगी। यहाँ पे देखिए मैंने एक पैन रख दिया है, तो वन टीस्पून यहाँ पे मैंने धनिया लिया है, वन टेबल स्पून जो है मैंने सौंफ लिया है और वन टीस्पून जीरा है और हाफ टी स्पून यहाँ पे मैंने अजवाइन लिया है और मैंने वन फोर टी स्पून कलौंजी है। इसको साइड कर देंगे। एक मिनट के लिए इसको ड्राई रोस्ट करेंगे ताकि मसाले जो है थोड़ा सा खुशबू अच्छे से आ जाए। इसके बाद इसको साइड करके एक गहरा बर्तन रख दीजिए गैस के ऊपर और इस जो मसाले को रोस्ट किया था इसको इमाम दस्ते में डालकर इसका पाउडर बना लेना है। यानी कि पाउडर बारीक नहीं बनाएंगे, दरदरा इस तरीके से कूट लेंगे। बहुत ही अच्छे से इसमें खुशबू आ जाएगा। इस मसाले को आप इसमें यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे देखिए पैन गर्म हो चुका है, इसमें ऑयल डाल देंगे वन टेबल स्पून। गर्म होते ही ऑयल को उसके बाद इसमें देखिए आम को जो छान के रखा था स्ट्रेनर में तो इसमें डाल देंगे ताकि इसके जो एक्स्ट्रा जो पानी है वो फ्राई होने के टाइम में ये सूख जाए। तो यहाँ पे देखिए बहुत अच्छे से अच्छे से इसको फ्राई कर लेना है। तो दो से तीन मिनट लग जाएँगे अच्छे से फ्राई करने में। तो सात सौ, साढ़े सात सौ ग्राम हमारा आम था और साढ़े सात सौ ग्राम यहाँ पे मैंने गुड़ लिया है। तो गुड़ जो है जितना आम है उतना ही उसी के बराबर में आपको लेना है। तो गुड़ की जगह पे आप चीनी भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन गुड़ में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। उसके बाद देखिए इसको कवर कर देंगे और फ्लेम को लो कर देना है। पाँच से छः मिनट के लिए इसको लो फ्लेम पे पकाएँगे। तो देखिए गुड़ जो है वो मेल्ट हो चुका है। इसी में मैंने मसाले को डाल दिया है, जो पाउडर बनाया था। कलौंजी भी डाल देंगे और हाफ़ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे। वन टीस्पून मैंने जीरा का पाउडर डाला है और मैंने यहाँ पे हाफ़ टी स्पून जो है काली मिर्च का पाउडर डाल दिया है। वन टीस्पून मैंने काला नमक डाला है। हाफ़ टी स्पून से कम मैंने सफ़ेद नमक डाला है। तो सारे मसाले को डालने के बाद जो अच्छे से मिक्स कर लेंगे लो फ्लेम पे। अब इसको 15 से 20 मिनट के लिए कवर कर देंगे। कवर करके लो फ्लेम पे पकाना है। बीच बीच में इसको स्टर करते रहें ताकि नीचे से गुड़ जो है वो चिपके नहीं। तो यहाँ पे देखिए 20 मिनट हो चुके हैं, इसकी कंसिस्टेंसी चेक कर सकते हैं कितने मज़े का दिख रहा है ना। इस पॉइंट पे क्या करना है कि आपको गैस का फ्लेम को ऑफ कर देना है। बस आपकी अचार जो है वो बनकर रेडी हो चुका है। इसको ठंडा होने दे पूरी तरीके से। जब ये ठंडा हो जाए तब आप एक कोई से भी कांच का जार ले सकते हैं अच्छे से साफ करके उसके बाद इसमें डाल दीजिए। डालने के बाद जो है आप इसको फ्रीज में रख के तीन से चार महीने तक के लिए आराम से खा सकते हैं। रोटी पूरी पराठे के साथ आप इसको इंजॉय करेंगे। वैसे तो आपके ये एक सप्ताह भी नहीं चलेगा, ये तुरंत पे ख़त्म हो जाएगा। Recipe मेरी पसंद आई है लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो शेयर कीजिए, कमेंट में बताइएगा कि कैसे लगी है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। Thank you for watching, bye bye.